अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Dr. Sabahat Khan है। मैं Doctors Hospital Lahore में as consultant gynecologist and IVF specialist काम करती हूँ। आज की इस video में मैं आपको बताऊंगी उन ख़वातीन के बारे में जिनमें preterm labour यानी वक्त से पहले बच्चे की पैदाइश का ख़तरा ज़्यादा होता है। उनको किस तरह पता चल सकता है कि उनको preterm labour start हो गया है या उसकी एहतियात क्या कर सकती हैं, या फिर अगर preterm labour start हो जाए तो ऐसी सूरत में क्या ट्रीटमेंट दिए। बाज़ औक़ात ख़वातीन में कबल अज़ वक्त बच्चे की पैदाइश हो जाती है, जिससे ना सिर्फ माँ को बल्कि बच्चे को भी कॉम्प्लिकेशंस फेस करनी पड़ती हैं। किन ख़वातीन में रिस्क ज़्यादा होता है preterm labour का, उसमें ऐसी ख़वातीन जिनकी मल्टीपल प्रेगनेंसीज़ होती हैं, यानी ट्विंस, ट्रिपलेट्स या हाई ऑर्डर pregnancy होती है, ज़्यादा एक से ज़्यादा बच्चा होता है यूट्रस के अंदर, उनमें रिस्क होता है कि वो वक्त से पहले labor में जा सकती हैं। इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जिनके पहले मिसकैरेजेस हुए हैं या पहले उनमें हिस्ट्री हो कि उनमें वक्त से पहले बच्चे की पैदाइश हुई हो, उनमें भी रिस्क होता है कि दोबारा नेक्स्ट pregnancy में उनमें preterm labour ना स्टार्ट हो जाए। इसके अलावा बच्चेदानी की बनावट में कोई नुक्स होना, जैसे सेप्टम होना या बाइकॉर्नुएट यूट्रस होना या कोई और एबनॉर्मेलिटी होना, वो भी preterm labour का बायस हो सकते हैं। बाज़ औक़ात बच्चेदानी के मुंह की लेंथ कम हो जाती है, बच्चेदानी के मुंह की लेंथ यानी सर्विक्स कमज़ोर होती है, जिसे हम सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंस कहते हैं, उसमें भी preterm labour का ख़तरा बढ़ जाता है। बाज़ औक़ात ख़वातीन की एज अगर सत्रह साल से कम हो या पैंतीस साल से ज़्यादा हो, उनमें भी ये ख़तरा मौजूद होता है। ओवर वेट ख़वातीन या जिनका वेट बहुत कम हो, उनमें भी बच्चा कबल अज़ वक्त पैदा हो सकता है। इसके अलावा प्लेसेंटा से रिलेटेड मसाइल हो सकते हैं। हमल के दौरान अगर ब्लड प्रेशर या शुगर कंट्रोल ना हो तो उसकी कॉम्प्लिकेशन की वजह से भी वक्त से पहले डिलीवरी हो सकती है। स्ट्रेस अगर लाइफ में मौजूद है तो वो भी preterm labour इंड्यूस कर सकती है। इसके अलावा स्मोकिंग या अल्कोहल का इस्तेमाल भी preterm labour का ख़तरा बढ़ा देता है। अब ये जिनको ये प्रॉब्लम स्टार्ट या जिनमें ऐसी ख़वातीन जिनमें ये रिस्क होता है, उसमें हम क्या प्रिकॉशंस देते हैं, उसमें हम प्रोजेस्ट्रॉन एक हार्मोन होता है उसकी सपोर्ट देते हैं ताकि pregnancy उसके साथ आगे चल सके। बाज़ ख़वातीन में बच्चेदानी के मुंह को टांका लगाना पड़ता है, यानी ऐसी ख़वातीन जिसमें सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंस का मसला हो, उनमें हम सर्वाइकल सर्कलाज लगाते हैं ताकि pregnancy में हम उस सर्कलाज के साथ उस pregnancy को कंटिन्यू करें और डिलीवरी के टाइम से थोड़ा पहले हम उस टांके को खोल देते हैं ताकि डिलीवरी उसके साथ हो सके। इसके अलावा जो है हम ये कर सकते हैं कि स्क्रीनिंग कर लें, कोई इन्फेक्शंस ना हो, क्योंकि इन्फेक्शंस भी बच्चेदानी के मुंह को कमज़ोर करते हैं और इन उन इन्फेक्शंस की वजह से preterm labour हो सकता है। और ब्लड प्रेशर, शुगर को चेक में रखें और कंट्रोल रखें ताकि उसकी कॉम्प्लिकेशंस ना हो।
आपको कैसे पता चलेगा कि आप preterm labour में जा रही हैं? इसकी अलामात क्या हैं? आपके विजाइना के डिस्चार्ज में चेंजेस आना शुरू हो जाएंगे, डिस्चार्ज ज़्यादा भी हो सकता है, बाज़ औक़ात बच्चे का पानी लीक हो जाता है या उसमें ब्लीडिंग आ सकती है, पेट के निचले हिस्से में डिस्कम्फर्ट हो सकता है, कमर के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है, पेट के निचले हिस्से में ऐसा भी हो सकता है कि आपको लगे कि बहुत प्रेशर पड़ रहा है। तो ये सब अलामात हैं जिससे आपको पता चल सकता है कि आप preterm labour में जा रही हैं। जब भी आप ऐसा महसूस करें तो कोशिश कीजिए कि फौरी तौर पे आप यूरिन पास करें, मसाना खाली करें, बाईं करवट पे लेट जाएं, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर फिर भी आपकी पेन सेटल नहीं हो रही तो फौरी तौर पे अपनी गायनाकोलॉजिस्ट से राब्ता करें ताकि और अपने लिए किसी ऐसे हॉस्पिटल का इंतखाब कीजिए जिसमें बच्चे की नर्सरी मौजूद हो, ताकि अगर in case pre term delivery हो जाती है तो बच्चे को इंटेंसिव केयर मिल सके। जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो आपके preterm labour को हम ट्रीट इस तरह से करते हैं कि कुछ अद्वियात दी जाती हैं ताकि आपके पेन्स रुक जाएं, अगर कोई इन्फेक्शन है उसको भी ट्रीट किया जाता है और बच्चे के फेफड़े मजबूत करने के लिए यानी लंग मैच्योरिटी के लिए स्टीरॉयड के टीके लगाए जाते हैं ताकि अगर बच्चा कबल अज़ वक्त पैदा हो जाए तो सांस लेने में दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। अगर आपको भी इससे रिलेटेड कोई मसाइल दरपेश हैं या आप इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।